नमस्कार दोस्तों, I don't think कि आप में से कोई भी होगा जो इस बात को डिनाई करेगा कि हमारे देश के अंदर जो भ्रष्टाचार है वो काफी ज्यादा डीप रूटेड है। लेकिन ये न्यूज पढ़कर मुझे और भी ज्यादा दुख हुआ कि हमने अपने आर्मी तक यहां पर भ्रष्टाचार को नहीं छोड़ा। मतलब ये भ्रष्टाचार स्कैम्स आर्मी आर्म्ड फोर्सेस तक भी पहुंच चुके हैं। याद रखिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आर्मी ने भ्रष्टाचार किया है, स्कैम किया है। यहां पर इनफैक्ट आर्मी ने खुद इंक्वायरी के लिए रिक्वेस्ट की है, CBI को कहा है कि आप यहां पर जांच करिए, क्योंकि आर्मी ने कुछ समय पहले कई सारे construction के प्रोजेक्ट्स दिए थे जो कि किया जाना था military engineering services के द्वारा। तो मे भी हो सकता है कि उनके कुछ ऑफिशियल्स हों यहां पर, जिस भी कॉन्ट्रैक्टर को यह प्रोजेक्ट दिया गया था उसने ऐसे लो क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज किए थे जिसकी वजह से बहुत सारे बिल्डिंग्स को यहां पर डिमोलिश करना पड़ा। इसके अलावा कई सारे फेक बिल्स पाए गए हैं। इनफैक्ट आप सोचकर आपको शर्म आएगी कि जब हमारा कन्फ्रंटेशन चल रहा था लद्दाख में चाइना के साथ, उस समय भी कई सारे construction projects के ऊपर यहां पर फेक बिल्स देखने को मिले हैं। और इस सब चीज को लेकर फाइनली यहां पर आर्मी ने CBI इंक्वायरी के लिए सहमति जताई है। कहा है कि यहां पर CBI को जांच करनी चाहिए कि ये जो पूरा मामला चल रहा है ये आखिरकार है क्या, कौन इसमें सारी गड़बड़ी कर रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ये पूरा मामला क्या है, कौन से construction स्कैम की हम बात कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपने प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों हुआ क्या है यहाँ पर। देखिए, एक पर्टिकुलर सर्विसेज है जिसका नाम है military engineering engineer services, MES इसको कहा जाता है। तो ज्यादातर क्या होता है कि आर्मी के द्वारा कई सारे जो प्रोजेक्ट्स अलॉट किए जाते हैं construction के, जैसे कि हाउसिंग का प्रोजेक्ट हो गया स्पेशली, यहां पर जो हमारी सेना होती है, जो सैनिक होते हैं, उनको रिटायरमेंट के बाद कई सारे हाउसेज चाहिए होते हैं जहां पर वो आराम से जाकर रह सकें। इन सबके लिए यहां पर जितने भी ज्यादातर प्रोजेक्ट्स होते हैं दोस्तों, वो किया जाता है military engineering engineer services के द्वारा। तो यहां पर पाया गया कि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में लो क्वालिटी के चीजें यूज की गई हैं। इनफैक्ट बहुत सारे जो फेक बिल का रैकेट है वो यहां पर सामने आया है, जो कि लद्दाख तक भी पहुंच गई है ये सारी चीजें। अब ये सारी चीजों को देखते हुए जो आर्मी है उन्होंने डिसाइड किया है कि हम CBI को इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि CBI इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करे और जो भी रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल है इन सारे चीजों को लेकर उसको यहां पर पकड़ा जाए। तो सबसे पहले तो मैं आपको यह बता देता हूं कि ये military engineer services है क्या। इसको फॉर्म किया गया था 1923 में। It is one of the oldest and largest Government defence infrastructure development agency, मतलब कि सरकारी जो डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उससे रिलेटेड जितने भी काम होते हैं दोस्तों वो इसी के द्वारा किया जाता है। और जहां पर जितना भी construction का वर्क हमारे इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में होता है, जब मैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेज कहता हूं तो जो तीनों सेनाएं हमारी, Indian army, Indian navy, Indian air force, इन सभी के ज्यादातर काम इनके द्वारा देखे जाते हैं। इसके अलावा इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हो गया, डीआरडीओ हो गया, इंडियन कोस्ट गार्ड हो गए, ज्यादातर construction के प्रोजेक्ट्स इन्हीं के द्वारा देखे जाते हैं। और इसको हेड किया जाता है इंजीनियर इन चीफ के द्वारा, ओवरऑल जो सुपरविजन है। और ये बेसिकली जो इंजीनियर इन चीफ होते हैं वो एडवाइजर होते हैं एक तरह से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, और जो तीनों सेना प्रमुख हैं हमारे उनको भी एक तरह से एडवाइस करते हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो ये कन्वेंशनल बिल्डिंग्स तो बनाते ही हैं, जैसे कि हाउस हाउसिंग के प्रोजेक्ट्स हो गए, ये तो बनाते ही हमारे आर्म्ड फोर्सेस के लिए। लेकिन इसके अलावा जो सोफिस्टिकेटेड कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स होते हैं, जैसे कि एयरफील्ड हो गया, बिल्डिंग्स हो गई, वर्कशॉप हो गया, road, sports complex, runways, hangars, dockyards, ये जितने भी अगर आप देखोगे तो ये सारा काम दिया जाता है military engineer services को। इसके अलावा आपको पता होगा कि कुछ समय पहले यहां पर नेशनल वॉर मेमोरियल भी तैयार किया गया था न्यू दिल्ली में, नेशनल वॉर म्यूजियम भी, ये ज्यादातर ये भी काम आपका military engineer services को ही दिया गया था। अब यहां पर आर्मी क्या कर रही है, देखिए यहां पर एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था जिसका नाम है आर्मी मैरिड एकोमोडेशन प्रोजेक्ट। ये बेसिकली प्रोजेक्ट है मेरठ का। इसको अनाउंस किया गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय 2001 में, और ये पूरे प्रोजेक्ट को तीन फेज में लॉन्च करना था। अब इस प्रोजेक्ट में था क्या बेसिकली कि जितने भी हमारे सैनिक बल हैं, जो सोल्जर्स हैं, रिटायर होने के बाद एटलीस्ट कम से कम हम उनको एक बेहतर सुविधा दे सकें ताकि वो आराम से अपना जो बाकी का जीवन है वो अच्छे से किसी घर में रह सकें। तो इसके लिए यहाँ पर ये पूरा हाउसिंग का प्रोजेक्ट चलाया गया था जिसका नाम है married accommodation project in Meerut. और दो फेज ऑलरेडी कंप्लीट हो गए थे जिसमें नब्बे हजार घर बन चुके थे। इसके बाद 2016 में आप देख सकते हो तीसरा यहां पर फेज जो है उसको स्टार्ट किया गया है। लेकिन ये जितने भी फेसेस किए जा रहे हैं यहां पर देखने को मिला कि जो construction है वो बहुत ज्यादा फॉल्टी है। यहां पर इनफैक्ट डिमोलिश करना पड़ा है कई सारे बिल्डिंग्स को, ऐसा आर्मी के द्वारा बताया गया है। और इसी की वजह से यहां पर फाइनली आर्मी ने ये वाला जो प्रोजेक्ट है मेरठ वाला, इसको तो ऑलरेडी हैंड ओवर कर दिया है CBI को। इसके अलावा आर्मी और भी कई सारे लिस्ट बना रही है और भी कई सारे प्रोजेक्ट्स के लिस्ट देख रही है ताकि वो CBI को इस तरह के प्रोजेक्ट्स को हैंड ओवर कर सके और यहां पर देख सके इन्वेस्टिगेशन के थ्रू कि किसने यहां पर घोटाला किया है। और इसके अलावा भी अगर आप देखोगे, जैसा कि मैं आपको बता रहा था फेक बिल्स के बारे में, यहां पर कई बार क्या होता है कि अल्टीमेटली जो बिल पेमेंट करना है वो किसको करना है, आर्मी को ही करना है। आर्मी मतलब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के थ्रू ही ये पूरा पेमेंट जाएगा एक तरह से आप कह सकते हो। तो यहां पर बहुत सारे फेक बिल्स भी प्रेजेंट किए गए हैं जिसका कुछ औचित्य नहीं है। ये फेक बिल्स बताया जा रहा है कि बहुत सारे construction प्रोजेक्ट जो कि लेह के अंदर है, बेंगलुरु, गुवाहाटी, अहमदनगर, ये सब जगह पर यहां पर फेक बिल्स के रैकेट भी पाए गए हैं। हो सकता है ये सारी चीजें भी CBI को यहाँ पर सौंपी जा सकती है। इसके अलावा आपके मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि अचानक से ये सडन डिसीजन कहाँ से आया। तो लेट मी टेल यू कि सितंबर के महीने में यहाँ पर जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है जनरल बिपिन रावत जी, आपको पता है ये जो पोस्ट है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की ये रिसेंटली क्रिएट की गई थी। तो यहाँ पर बिपिन रावत जी ने यहाँ पर तीनों जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उनके जो चीफ हैं उनको लेटर लिखा और बताया इस पूरे करप्शन के बारे में, और तब जाकर यहाँ पर आर्मी ने CBI को एक तरह से भेजा है, सौंपा है। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं कि बिपिन रावत जी का मीटिंग हुआ था सीवीसी के साथ, जो चीफ विजिलेंस कमिश्नर हैं उनके साथ यहां पर मीटिंग हुआ था, और चीफ विजिलेंस कमीशन ने, कमिश्नर ने wrong practices, delays in payments, wrong doing in MES procedure, इन सब चीजों के बारे में इन्फॉर्म किया जनरल बिपिन रावत जी को। और कहीं ना कहीं जनरल बिपिन रावत जी ने जब लेटर लिखा तीनों चीफ के प्रमुख को, तो यहां तीनों, अ, आर्म फोर्सेस के प्रमुख को, तो उनको, उनको बोला कि मुझे काफी ज्यादा शर्म आ रही थी कि जब ये क्वेश्चंस फेस करने पड़ रहे थे मुझे सीवीसी के सामने। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो कि ये आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड चीजें हैं। हम यहां पर नेशनलिज्म की बात करते हैं, उसके बावजूद भी हमें यहां पर स्कैम्स जैसी चीजें देखने को मिल रही हैं। इसके अलावा ये मेरठ वाला तो प्रोजेक्ट है ही, इनफैक्ट यहां पर एक और प्रोजेक्ट है कोलकाता के अंदर आर्मी बिल्डिंग से रिलेटेड, यहां पर भी आप न्यूज देख सकते हो, tilting buildings, Indian army recommend CBI case after housing projects inquiry. तो यहां वाला प्रोजेक्ट भी हो सकता है CBI को दिया जाएगा। इसके अलावा दिल्ली के अंदर भी सलारिया ऑफिसर्स एनक्लेव है, वहां पर भी कुछ प्रोजेक्ट्स अकोमोडेशन बनाए गए, इसमें भी इंक्वायरी की गई कि यहां पर भी कुछ करप्शन के केसेस सामने आ रहे हैं। इसके अलावा आपको पता है एक होता है court of inquiry. Court of inquiry का मतलब होता है कि आर्मी के अंदर ही यहां पर इसकी जांच होती है। उसमें भी ये पाया गया बहुत सारे ऐसे मटेरियल हैं, पुअर क्वालिटी के मटेरियल यूज किए गए हैं, पुअर वर्कमैनशिप किया गया है, नेग्लिजेंस किया गया है कई सारे प्रोजेक्ट्स में, जिसकी वजह से बहुत सारा लॉसेस देखने को मिला है। लेकिन अभी तक जिस भी इंडिविजुअल के ऊपर ये आपका अकाउंटेबिलिटी आनी चाहिए थी वो अभी तक नहीं आ पाई है। तो लेट्स सी कि जब ये CBI को ये पूरे केसेस दिए जा रहे हैं, अल्टीमेटली यहां पर जो जिम्मेदार पर्सन है उसके ऊपर अकाउंटेबिलिटी आनी चाहिए और डेफिनेटली यहां पर उसको सजा मिलनी चाहिए। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा मामला था construction स्कैम जो आर्मी में सामने आया है, यहां पर आपको सभी कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले यहां पर construction से रिलेटेड क्योंकि हम बात कर रहे हैं तो मैंने कुछ ब्रिजेस के नाम लिखे हैं, आपको बताना है कौन से रिवर के साथ वो मैच करता है या फिर नहीं करता है। ठीक है, यहां पर राइट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए, मैं इसका राइट आंसर अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, इसके अलावा अपने टेलीग्राम पर भी इसका राइट आंसर डाल दूंगा, वहां पर एक्सप्लेनेशन दे दूंगा। और मैं कई सारे एमसीक्यूज लगातार अपने इंस्टा पर डालता जा रहा हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप यहां से प्ले कर सकते हो। अगर आप उनसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.